तो दोस्तों, पिछले दो तीन सप्ताह की अगर बात की जाए तो दो प्रमुख घटनाएँ हुई है जो कि आपस में इंटरलिंक्ड थी और इनका संबंध सीधे सीधे भारत और रशिया की दोस्ती से था। और इन दोनों ही इवेंट्स को लेकर हम लोग काफी ज्यादा व्याकुल थे कि इसका कहीं इम्पैक्ट भारत और रशिया की दोस्ती पर ना पड़े, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो ये काफी लंबे समय के बाद भारत की एक कूटनीतिक हार के रूप में जरूर देखा जाता। और ये दो घटनाएँ कोई और नहीं बल्कि एक घटना है प्राइम मिनिस्टर मोदी का अमेरिका विजिट, जो कि भारत और अमेरिका के रिलेशनशिप को सबसे ज्यादा प्रगाढ़ करता है आज तक के सफर को देखते हुए। और दूसरा इवेंट था रशिया के अंदर वैगनर ग्रुप का विद्रोह करना। हालाँकि ये विद्रोह जल्दी शांत करवा दिया गया और पुतिन की चतुराई को ही इसमें श्रेय दिया जाएगा कि 24 घंटों से ज्यादा ये भाड़े की सेना रूस के खिलाफ ज्यादा विद्रोह नहीं कर पाई। लेकिन इन दोनों इवेंट्स का भारत के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ना था, जिसको कि हम लोग काफी लंबे समय से महसूस भी कर रहे थे। और इम्पैक्ट कुछ ऐसा पड़ना था कि भारत और अमेरिका के बीच में ये जो नई दोस्ती के आयाम लिखे जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी के विजिट के बाद, इसके बाद रशिया को कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटी तो नहीं हुई और इस वजह से कहीं भारत और रशिया की दोस्ती के बीच में दरारें ना आ जाए। क्योंकि इसके पीछे का सबसे बड़ा लॉजिक बताया जा रहा था, जब रशिया के खिलाफ उस भाड़े की सेना यानी वैगनर ग्रुप ने विद्रोह छेड़ दिया, उस समय रशिया ने अपने सभी मित्र राष्ट्रों का आह्वान किया और सभी को रशिया की वास्तविक स्थिति बताते हुए अपने लिए समर्थन मांगा, जिसमें आप चाइना का नाम ले सकते हैं। चाइना से समर्थन लेने के लिए और उसे स्थिति से अवगत कराने के लिए रशिया की तरफ से स्पेशली एक मिनिस्टर को भेजा गया। इसके बाद आप टर्की का नाम ले लीजिए, टर्की को भी वास्तविक स्थिति से अवगत करवाया गया। इसके अलावा कई सारे अफ्रीकन नेशंस थे, ईरान था, यहाँ तक कि युगांडा की तरफ से तो ये तक आश्वासन दे दिया गया कि अगर वैगनर ग्रुप सीधे सीधे पुतिन को चैलेंज करते हैं और मॉस्को के ऊपर डायरेक्टली अगर अटैक करते हैं तो युगांडा अपनी सेना उतार देगी और ऐसी परिस्थिति में पुतिन को सेव करने के लिए हम लोग वैगनर ग्रुप के साथ युद्ध तक लड़ेंगे। तो कहने का मतलब रशिया के रिलेशनशिप जिन भी अच्छे देशों से थे उन सभी को उन्होंने वास्तविकता से अवगत करवाया और साथ ही उनका समर्थन मांगा। लेकिन दोस्तों, हम लोग वेट ये कर रहे थे कि भारत के साथ इस तरह की कोई चीज क्यों नहीं हुई। क्या प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो अमेरिका विजिट थी, इस बात को लेकर पुतिन नाराज थे और भारत को स्थिति से अवगत नहीं करवाया गया? और इस तरह के कई सारे डाउट्स हमारे मन में आ रहे थे। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, क्योंकि खबर निकल कर आ रही है, एक्चुअली कल रात को ही आई थी कि भारत को वैगनर ग्रुप की हरकत के बारे में संपूर्ण स्थिति से अवगत कराने और समर्थन मांगने के लिए खुद व्लादिमीर पुतिन द्वारा प्राइम मिनिस्टर मोदी से फोन पर बातचीत की गई। जी हाँ, इसी के बारे में आगे डिस्कशन करते हैं। लेकिन शुरुआत हम लोग कर दें प्राइम मिनिस्टर मोदी की अमेरिका विजिट को लेकर कि यहाँ पर रशिया की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रियाएं दी गई थी, क्योंकि इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। तो दोस्तों, आपको जानकर खुशी होगी कि रशिया ने PM मोदी की अमेरिका विजिट को लेकर किसी तरह की कोई व्याकुलता नहीं दर्शाई और बिल्कुल कूल रहते हुए, बिल्कुल ही कूल रहते हुए एक बहुत ही सदा हुआ बयान दिया। और इस बयान की एक्चुअली तारीफ की जानी चाहिए, क्योंकि रशिया की जो सरकारी मीडिया आउटलेट है स्पुतनिक, इनकी तरफ से कई सारी खबरें PM मोदी की अमेरिका विजिट को लेकर प्रकाशित की गई, जिसमें जो इनका रिएक्शन माना जा सकता है उसमें इन्होंने ये लिखा कि अमेरिका पिछले 50 सालों से भारत को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा है और हर बार वो असफल साबित हुआ है, क्योंकि भारत आज भी रूस और अमेरिका के बीच में संबंधों को कूटनीति की मदद से बरकरार बनाए हुए है। कहने का मतलब यहाँ पर रूस को कोई प्रॉब्लम नहीं है कि भारत उनके साथ साथ अमेरिका के साथ भी अच्छी रिलेशनशिप रखना चाहता है और रखता है। ये भारत की एक्चुअली कूटनीतिक जीत है कि एक ही समय पर यह असंभव काम भारत कर पा रहा है। लेकिन अमेरिका के बारे में वो लिखते हैं कि अमेरिका पिछले पचास सालों से ये चाह रहा है और एक्चुअली चाह रहा है कि रशिया से उसे दूर कर दिया जाए। अमेरिका तो डायरेक्टली बयान देकर इस तरह से कई बार कह चुका है कि भारत को हर हाल में रशिया की निर्भरता से दूर करना है। लेकिन रशियन यहाँ पर यही खुशी जता रहे हैं कि भारत ने ऐसा नहीं होने दिया और अमेरिका ने कितना भी अपने पाले में करने की कोशिश की हो भारत को, लेकिन भारत रशिया से दूर नहीं गया। अब अगर फोन कॉल की बात की जाए जो व्लादिमीर पुतिन और प्राइम मिनिस्टर मोदी के बीच में हुई, तो इसमें बताया जा रहा है कि पुतिन ने वैगनर ग्रुप के द्वारा जो भी करतूतें की गई इन सबसे अवगत करवाया, एससीओ के बारे में बातचीत की गई और आने वाले समय में जो जी ट्वेंटी की मीटिंग भारत के अंदर होनी है जहां पर पुतिन भी आएंगे, उसको लेकर बातचीत की गई। इस दौरान बताया जा रहा है कि PM मोदी ने भी अपनी अमेरिका विजिट को लेकर सारी कुछ चीजें पुतिन के साथ शेयर की और उन्हें सारे इवेंट्स के बारे में बताया। तो वहीं पर पुतिन ने वैगनर ग्रुप ने क्या-क्या किया, कैसे उन्हें निरस्त किया गया, इन सारी बातों पर चर्चा की और यूक्रेन युद्ध संबंधित जो मौजूदा स्थितियां हैं उनसे अवगत करवाया गया। इसके अलावा वैगनर ने जो विद्रोह किया, इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर मोदी का ये जवाब आया कि ये जो सशस्त्र विद्रोह हुआ है इसके मद्देनजर कानून और व्यवस्थाएं बनाई रखी जाए रशिया के अंदर, किसी तरह की कोई आपाधापी न की जाए और रशिया द्वारा जो भी निर्णायक कार्रवाई की गई है उसको लेकर टोटल समर्थन भारत की तरफ से दिया गया है। अल्टीमेटली वैगनर ग्रुप पर जो भी प्रतिक्रिया रशिया द्वारा दी गई, पुतिन द्वारा दी गई, उन सभी का भारत द्वारा समर्थन किया गया। अब जब भारत की तरफ से समर्थन दे ही दिया गया तो रशिया का खुश होना भी बिल्कुल स्वाभाविक सा था और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी और पुतिन के बीच की बातचीत को काफी रचनात्मक बातचीत करार दिया गया। इसके अलावा ये भी कहा गया कि दोनों देशों के बीच में जो बातचीत हुई है, दोनों राष्ट्र अध्यक्षों की जो बीच में बातचीत हुई है, ये भारत और रशिया के रिलेशनशिप को और आगे ले जाने में काफी मददगार साबित होगी, क्योंकि यहाँ पर इन सभी डिस्कशंस के साथ-साथ आने वाले समय में क्या-क्या परियोजनाएं चलाई जाएंगी, किस तरह से दोनों देश किन-किन क्षेत्रों में मिलकर काम करेंगे, इन सबको लेकर भी डिटेल में डिस्कशन हुआ। तो कहने का मतलब जो बीच में खबरें उड़ाई जा रही थी भारत और रशिया की दोस्ती को लेकर कि दरारें पड़ गई है, अब तो अमेरिका की तरफ भारत पूरी तरह से हो गया है, ये सारी कुछ चीजें बिल्कुल फालतू साबित हुई। पुतिन अगर खुद फोन करके बात कर रहे हैं तो ये तो एक ऑनर हो गया, क्योंकि उन्होंने अभी तक इस मुद्दे को लेकर डायरेक्टली फोन पर किसी से बातचीत नहीं की। अब इस पूरे मुद्दे पर दोस्तों आपका क्या मानना है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।